नमस्कार दोस्तों, आज मुझे खुशी है कि हमारी वजह से दमन दीव और दादरा नगर हवेली के लोगों के लगभग अढ़ाई सौ करोड़ रुपया बच गए हैं। वो कैसे बचे हैं और हमने क्या किया था उस पर आज मैं बात बताने जा रहा हूँ। आप सबको पता है, टोरेंट पावर के आने के बाद हमारे तीनों प्रदेश में, दमन दीव और दादरा नगर हवेली में बिजली को लेकर बहुत सारी समस्याएं बढ़ गई है। वैसे में बहुत सारी समस्याओं को लेकर हम आंदोलन भी करने जा रहे हैं, पर उसकी लड़ाई हम कानूनी के रूप से भी लड़ रहे हैं और जहाँ जहाँ प्लेटफॉर्म आ रहा है वहाँ पर हम दमन दीव और दादरा नगर हवेली की जनता की ओर से लड़ाई लड़ रहे हैं। आप सबको पता ही होगा, थोड़े दिन पहले दमन दीव और दादरा नगर हवेली में जेईआरसी कमीशन की मीटिंग हुई थी, जिसमें पिटीशन नंबर 89 ऑब्लिक 2022 हमने उस पर बहुत सारे मुद्दे पर चर्चा की थी, जिसमें टोरेंट पावर का सारा षड्यंत्र और कच्चा चिट्ठा मैंने कमीशन के सामने रखा था, जिसके चलते लगभग लगभग हमारे प्रदेश के अढ़ाई सौ करोड़ के आसपास का पैसा हमने बचाया है, ये मेरा कहना है। अढ़ाई सौ करोड़ रुपया इस टोरेंट पावर से हमने हमारे प्रदेश का बेफिजूल जाने वाला था, जिसको हमने बचाया है। ये जो टोरेंट पावर है वो हमारे प्रदेश में फिजूल का खर्च के रूप में 33 केवी नेटवर्क बनाने वाला था, पावर सप्लाई सेंटर बना रहा था, कॉल सेंटर बना रहा था, जिसके लिए ही लगभग 218 करोड़ रुपए का फिजूल खर्चा हम पर थोपा जा रहा था। साथ में ये कर्मचारियों के वो जो इधर उधर का खर्चा दिखाकर लगभग लगभग अढ़ाई सौ करोड़ का खर्चा अतिरिक्त दिख रहा था, जिसके बाबत पर मैंने जेईआरसी को सूचित किया था, उनके सामने रखा था। जो आज मैं टोरेंट पावर का बाबत पर जो जेआरसी की कमीशन की सुनवाई हुई थी, इसका ऑर्डर में देखा तो वो अढ़ाई सौ करोड़ रुपया जेआरसी कमीशन ने काट दिया है। मतलब हमारे प्रदेश के अढ़ाई सौ करोड़ रुपये लगभग लगभग बच गए हैं। पर इस ऑर्डर में बहुत सारी चीज़ें हैं जो हमें नुकसान करेगी, जैसे कि बिजली के दरों में बढ़ोतरी हुई है, टोरेंट भी फायदा कर रहा है, तो वैसे में फिर से भाव बढ़ोतरी करने की क्या जरूरत थी। दूसरी बात यह थी कि लाइट के चलाने वाले मीटर जो है वो अभी-अभी हमारे प्रदेशों में लगे थे, फिर भी लगभग 35-36 करोड़ के और मीटरों की खरीदी की जा रही है। मतलब कि सभी के घर अब नए डिजिटल मीटर्स हाईटेक मीटर्स लगाए जाएंगे। और कहा जा रहा है कि ऐसे मीटर लगने के बाद बहुत सारी जगहों पर लाइट के बिल और बढ़ गए हैं। जैसे कि अभी अभी हमने देखा होगा तो मुंबई, महाराष्ट्र, गुजरात में भी टोरेंट पावर का इसी बाबत पर हल्ला मच रहा है, लोग आंदोलन कर रहे हैं, भारी विरोध कर रहे हैं, ऐसे समाचार प्राप्त होते रहते हैं। तो ये जो है वो सारी चीज़ें फिर भी हमें नुकसान करने वाली है। और टोरेंट पावर ने जो जो लोन दे रखी है उसके भी हमें ब्याज भरना पड़ रहा है। तो आपको कहना है कि हम लोग ये टोरेंट पावर को यहाँ से भगाने के लिए मुहिम चला रहे हैं, उसमें आपका समर्थन मांगते हैं। और आप सबको पता है कि टोरेंट पावर आने के बाद हमें कितनी दुख और पीड़ाएं हो रही है और हमारे पूरा प्रदेश कितना आहत और दुखी है। तो एक मुहिम फिर से चालू करने जा रहे हैं कि टोरेंट पावर भगाओ, प्रदेश बचाओ। और आपको और बात बताना चाहता हूँ, आज हमने अगर एकजुटता नहीं दिखाई और साथ होकर नहीं लड़े तो जो टोरेंट पावर जहाँ जहाँ आया है वहाँ की स्थिति कितनी खराब है, वहाँ के प्रदेश के लोगों को जाके पूछ लीजिए। अभी तो आधा ही विभाग टोरेंट पावर के पास है। इतनी सारी समस्या है, इतना हमारा कड़ा विरोध, इतना जेआरसी के सामने सब सब चीज़ें तथ्य के सामने रखने के बावजूद हमें सुनने में आ रहा है कि आज इक्यावन प्रतिशत ही शेयर उनके पास से, हमारा प्रशासन पूरा आधा बचा है वो भी टोरेंट पावर को देना चाह रहा है। वैसे में आप सभी से अनुरोध है कि 10 तारीख से बोरा जीवा सेरी ननी दमन से दोपहर में तीन बजे से हम लोग एक आंदोलन शुरू करने जा रहे हैं, डोर टू डोर कैंपेनिंग, और लोगों को जागृत करने जा रहे हैं। वैसे में आप सभी एकजुट बनकर हमारा साथ और सहकार दे और इस अभियान को सफल बनाए और टोरेंट पावर को यहाँ से भगाए। तो उम्मीद करता हूँ आप सब हमारा साथ और समर्थन देंगे। धन्यवाद। और एक साथ और कहना चाहता हूँ, अगर जेआरसी की मीटिंग में हमारे अकेले के प्रयास से अढ़ाई सौ करोड़ रुपये का फ़ायदा इस प्रदेश को हुआ, अगर दमन दीव के और दादरा नगर हवेली के सारे पॉलिटिशियन, सारे समाज सेवक, सारे लोग, चुने हुए प्रतिनिधि हमारे साथ जुड़ जाते और ये टोरेंट पावर के बाबत पर जेआरसी में रजूआतें करते, तो आप सोचिए कितना फ़ायदा होता। इसी उद्देश्य से कि ये जो गलती हुई है वो वापस ना हो, हम हमारे साथ सारे चुने हुए प्रतिनिधियों को भी मजबूर करें कि वो भी टोरेंट पावर का विरोध करें, कहीं ले दे के बैठना जाए, उसके लिए हम सब भी आप सबका साथ चाहते हैं। धन्यवाद।